अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, जैसा कि आप सबको मालूम है कि lahore ring road almost complete हो चुका हुआ है। तो आज की वीडियो में मैं आपको ring road के बेनिफिट्स बताने वाला हूँ कि ring road बन जाने से किस तरह से लाहौर के डिफरेंट एरियाज़ के जो पॉइंट्स हैं या एरियाज़ हैं उनको बेनिफिट हो रहा है और किस तरह से वो ring road को यूज़ कर सकते हैं। और इसके अलावा ring road पे जब आप एक दफ़ा चढ़ जाएंगे तो किस तरह से आप पाकिस्तान की तमाम बड़ी मोटरवेज़ को एक्सेस कर सकेंगे। तो ये सब चीज़ें मैं आपको प्रॉपर गूगल map के ऊपर एक्सप्लेन करने वाला हूँ। एक एक पॉइंट पे मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा कि कैसे ring road को आप यूज़ भी कर सकेंगे और किस तरह से ring road को के बेनिफिट होने जा रहे हैं लाहौर के लोगों को, ठीक है। तो ये एक एल ट्वेंटी जैसा कि कोड है इसका, ये ज़हन में रखिएगा। और डिटेल में जाने से पहले वीडियो की रिक्वेस्ट होती है चैनल सब्सक्राइब कर लें, वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर किया करें इस कंटेंट को ताकि इन्फॉर्मेटिव कंटेंट सब तक पहुँचे। अभी ये एल ट्वेंटी जैसा मैं बता रहा था कि कोड है ring road का, और आपने जैसा कि आपको मालूम है कि लाहौर का ये वाला जो पोर्शन है, ये सारा नीचे वाला, ये south of side south side of Lahore है और ऊपर वाला जो पोर्शन है ये नॉर्थ साइड ऑफ लाहौर है। इसी वजह से ऊपर वाली साइड को नॉर्दर्न लूप कहते हैं, ring road का जो ऊपर वाला लूप है उसको नॉर्दर्न लूप कहते हैं और नीचे वाले लूप लूप को साउदर्न लूप कहते हैं, ठीक है। ये सारा नीचे वाला जो लूप है वो southern loop, S L one, S L two, S L three, इस तरह से ये इनकी नंबरिंग होती है, ठीक है। एक और रूट ऐड हो रहा है, प्रपोज्ड ring road जो है उसको Western loop कहते हैं। वो जो यहाँ पे तकरीबन शरकपुर से स्टार्ट होगी और एंड होगी यहाँ पे गुलशन रावी पे। तो ये सारी वेस्ट ऑफ लाहौर है बेसिकली। ये वाली साइड जो है लाहौर की, मैं थोड़ा सा जूम आउट करके बताता हूँ। ये वाली जो साइड है लाहौर की, ये सारी की सारी इसको ईस्ट साइड कहते हैं, ठीक है। और यहाँ पे ये वाली जो साइड है ये वेस्ट वेस्ट ऑफ लाहौर है। ये शरकपुर के पास जो है, यहाँ पे शरकपुर रोड के अक्रॉस सोसाइटीज़ हैं काफ़ी, तो ये सारी वेस्ट ऑफ लाहौर है। तो वेस्ट ऑफ लाहौर को लिंक करने के लिए भी ring road का एक प्रपोजल है जो इंशाल्लाह जैसे उसका अलाइनमेंट फाइनल होगी मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। Western loop के नाम से वो मौजूद है, वेबसाइट पे भी आप देख सकते हैं। तो अब ring road चूंकि कंप्लीट हो गया है तो नॉर्दर्न साइड और साउदर्न साइड दोनों को फ़ायदा हो रहा है लाहौर के, और वो इसको अवेल कर सकते हैं। मैं आपको सोसाइटीज़ बताता हूँ, मैं एरियाज़ बताता हूँ कौन कौन से हैं। जैसे कि आपको पता है कि यहाँ नॉर्दर्न साइड तो ऑलमोस्ट अब एक थोड़ा सा और एक्सटेंड भी हुआ है ना यहाँ बाबू साबू तक। तो अब नॉर्दर्न साइड बाबू साबू के पास जैसे गुलशन रावी है, समनाबाद है, यहाँ पे सब्ज़ाज़ार है, ठीक है, और छोटे छोटे टाउन्स हैं बहुत सारे। तो पहले उन लोगों को ring road को एक्सेस करने के लिए ये बहुत टूटा फूटा रोड रोड था, बंद रोड, ये सारा अवेल करके आना पड़ता था यहाँ बत्ती चौक पर। बत्ती बहुत ट्रैफिक होता था इस रोड पे ना, तो बत्ती चौक से वो चढ़ते थे पहले। अब क्या होगा, अब ये जितने भी यहाँ की लोकेलिटीज़ हैं जो लाहौर के, इवन के मैं यहाँ सेंटर के भी अगर बात करूँ ना, यहाँ पे करीम ब्लॉक के पास है, यहाँ पे समनाबाद है, यहाँ पे जो डिफरेंट अल्लामा इकबाल टाउन के फेजेज़ हैं, ठीक है। इसके अलावा बहुत सारे यहाँ पे एरियाज़ ऐसे हैं जिनको ring road की आसान एक्सेस नहीं थी। अब वो बाबू साबू के पॉइंट से ring road जो कि स्टार्ट हो रहा है, ये इसका एल ट्वेंटी कोड भी आप देख लेंगे, यहाँ पे आपको कोड भी इसका नज़र आ जाएगा ring road का ना, एल ट्वेंटी। ये ये सारा बंद रोड का कोड अब चेंज होके ना, ये अब एल ट्वेंटी इसको ring road का कोड लग गया। तो ये सारे एरियाज़ अब आसानी से ring road को एक्सेस करके आ, पूरे लाहौर को सर्कल कर सकेंगे, ठीक है। एक तो ये हो गया, यहाँ पे इन एरियाज़ को भी ring road का फ़ायदा हो गया है, ठीक है, हो गया। और इसके अलावा नॉर्दर्न साइड के एरियाज़ जो थे वो ऑलरेडी उनको तो ring road की एक्सेस थी, क्योंकि ये रूट तो बहुत पुराना बना हुआ है, नॉर्दर्न लूप जो ये सारा है, ठीक है। आगे हम बात कर लेते हैं लाहौर के जो आ, इस वाली साइड के एरियाज़ हैं, ये जो कहने के पास हैं या जो ये रायविंड के पास एरियाज़ हैं, ठीक हो गया। इसके अलावा ये सारे, इनको अब ये फ़ायदा होने वाला है कि इनको, क्योंकि एस एल थ्री सेक्शन बन चुका हुआ है, इनको मुल्तान रोड चढ़ने के लिए जो हर्डल थी, क्योंकि ring road यहाँ पे आके ख़त्म होता था adda plot पे, अब मुल्तान रोड या इसके आसपास कोई जगह पे जाना है, इवन के एम थ्री मोटरवे पे जाना हो या आगे शेखूपुरा जाना हो या एम टू मोटरवे पे चढ़ना हो, तो ये एक लूप बन रहा है एस एल थ्री। ये तकरीबन जो है ना, आप ये कह लें कि डिज़ाइन फेज़ इसका कंप्लीट हो गया, लैंड बाइंग का जो प्रोसेस है वो चल रहा है। तो जैसे ही ये लैंड बाइंग का प्रोसेस कंप्लीट होगा, इस पर इसकी टेंडरिंग हो जाएगी, ठीक है। जैसी टेंडरिंग होगी काम शुरू होगा। तो ये वाला जो लिंक है ना, ये एस एल थ्री, ये जुड़ जाएगा जाके शरकपुर से, शरकपुर से और इधर से नज़ीर लबाना से, जिससे क्या होगा, ये एम थ्री मोटरवे जो है वो इस वाली साइड की जो एरियाज़ हैं उनके एक्सेस में आ जाएगी, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं बड़ा एक एडवांटेज बताऊं ring road कंप्लीट होने का, वो तो वो ये है कि लाहौर के साथ जितनी बड़ी मोटरवेज़ हैं वो कनेक्ट हो जाएंगी। ये मोटरवेज़ मैं थोड़ा जूम आउट करके आपको दिखा भी देता हूँ कि ये एम टू मोटरवे आपको नज़र आ रही है जो लाहौर से इस्लामाबाद एक मोटरवे है। इसी तरह यहाँ पे ये एम थ्री मोटरवे आपको नज़र आ रही होगी, कोड ये वाला, ये सारी एम थ्री मोटरवे चल रही है जो कि लाहौर मुल्तान मोटरवे है, लेकिन ये बेसिकली लाहौर से कराची मोटरवे है, ठीक है। इसमें तकरीबन एक सेक्शन है जो सक्खर से हैदराबाद है, सिर्फ वो मिसिंग है, बाकी लाहौर से कराची मोटरवे ऑलमोस्ट थ्रू है, सारी मोटरवे बनी हुई है। तो इससे क्या होगा कि ring road के किसी भी लोकेशन पे आप चढ़ें, ring road से कहीं से भी चढ़ें, तो ये तीनों बड़ी मोटरवेज़ को आप कनेक्ट कर लेंगे। इवन के फोर्थ मोटरवे एक और आ रही है जो मैंने बताया था पिछली वीडियोज़ में, जो लाहौर से साहीवाल एक मोटरवे, लाहौर से साहीवाल और बहावल नगर भी वो तकरीबन कनेक्ट हो रही है ना, होगी एक लिंक रोड के ज़रिए। तो उस मोटरवे की एक्सेस भी, उसका भी हलोकी इंटरचेंज जो है ये ring road का यहाँ से उसने स्टार्ट होना है, ठीक है। तो उसको भी एक्सेस मिल जाएगी जो ring road की। और ring road से तमाम मोटरवेज़ कनेक्ट हो रही हैं। एक वो बहावलपुर वाली मोटरवे जो मैंने, बहावल नगर वाली मोटरवे जो बताई है मैंने, लाहौर साहीवाल या लाहौर बहावल नगर मोटरवे, एक मैंने आपको बता दी, यहाँ से ये ring road कनेक्ट हो जाएगी ना जब एम थ्री मोटरवे के साथ, तो यहाँ से नज़र लबाना से तो एम थ्री मोटरवे भी कनेक्ट हो जाएगी। इसी तरह बाबू साबू से एम टू मोटरवे कनेक्ट हो रही है, जो ring road का ही एक इंटरचेंज समझ लें आप। और इसी तरह एम इलेवन मोटरवे महमूद बूटी से कनेक्ट हो रही है लाहौर सियालकोट मोटरवे। इस तरह से आगे फर्दर अच्छी बात यह है कि ये एम इलेवन से या एम टू से आगे चले जाएँ तो और बड़ी मोटरवेज़ एम टू से कनेक्ट होती हैं, जो कि एम वन है, एम फिफ्टीन है, ठीक है। इसके अलावा लाहौर सवा ये स्वात मोटरवे है और मनसेरा मोटरवे है, ठीक है। तो ये सारी मोटरवेज़ जो हैं ये सारी की सारी एम टू से ही लिंक हो रही हैं आगे जाके, और एम थ्री मोटरवे से भी बहुत सारी मोटरवेज़ लिंक होती हैं। तो एक तरह से अगर हम बात करें तो lahore ring road के साथ पाकिस्तान की तमाम बड़ी मोटरवेज़ लिंक हो रही हैं, और ये बहुत बड़ी बात है। इससे क्या फ़ायदा हो रहा है कि लाहौर में आप कहीं पे भी बैठे हैं, देखें ना लाहौर का लूप कंप्लीट हो रहा है। ये मैं बार बार जूम आउट करके इसलिए दिखा रहा हूँ कि आपको अंदाज़ा हो जाए कि ring road चूँकि कंप्लीट है, अब लाहौर की किसी लोकेशन से भी आप बआसानी ring road पे चढ़ें और किसी भी मोटरवे को आप एक्सेस कर लें, ठीक है। तो ये एडवांटेज जो हैं वो ring road कंप्लीट होने के बाद ये अवेल किए जा सकेंगे। अभी ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गई हुई है क्योंकि दोनों तरफ से मुल्तान रोड को टच हो रही है, यहाँ से भी मुल्तान रोड को टच हो रही है, ये जो इसका एस एल थ्री का एंड पॉइंट है मराका पे। और आगे अगर हम बात करें यहाँ से बाबू साबू भी जो है वो लिंक हो रहा है मुल्तान रोड के साथ, यहाँ इस पॉइंट से, ठोकर वाले पॉइंट से। तो इस तरह से ये मोटरवेज़ जो हैं ये सारी की सारी जो पाकिस्तान की बड़ी मोटरवेज़ हैं वो रिंग lahore ring road को टच हो रही हैं, ठीक है। ये बहुत बड़ी बात है लाहौर वालों के लिए। तो Western loop बन जाने से मज़ीद जो उधर की आबादियाँ हैं वेस्टर्न साइड की जो मैंने आपको बताई थी वो भी फैसिलिटेट हो जाएंगी। इस तरह से लाहौर की ring road जो है वो एक मिसाली ring road बन जाएगी और इससे ज़ाहिर है कि फ्यूल कॉस्ट में भी फ़र्क पड़ेगा, लोगों को फ़ायदा होगा, फ्यूल कॉस्ट बचेगी, रश बचेगा, पोल्यूशन बचेगी, इस सारे बेनिफिट्स होंगे लाहौर वालों को, ठीक है। तो इंशाल्लाह आगे मज़ीद प्रोजेक्ट्स पाइपलाइन में लाहौर की तीन बड़ी मोटरवेज़ और भी आ रही हैं। इंशाल्लाह अगली वीडियोस में जैसे मेरे पास इन्फॉर्मेशन फाइनलाइज होती है मैं वो शेयर करूँगा। होपफुली ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, पसंद आई है तो यार इसको शेयर भी किया करें, लाइक किया करें, कमेंट किया करें और सब्सक्राइब लाजमी कर लिया करें जाके जब भी इस तरह की अपडेट वीडियो आए आपको पहुँचे। अगली वीडियो में मुलाकात होगी, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।